हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों से धनतेरस की संपूर्ण पूजन सामग्री लिस्ट शेयर कर रही हूँ। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स कमेंट कर रहे थे कि आपने अभी तक दिवाली और धनतेरस के लिए pujan samagri लिस्ट शेयर नहीं किया है। तो मेरी तबीयत अभी ख़राब है, आप लोगों को आवाज़ से भी लग रहा होगा और इसीलिए मैं ब्लॉग भी शेयर नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन फिर भी आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स आ रहे हैं तो सोचा कि कम से कम pujan samagri लिस्ट शेयर कर दूँ। तो आज मैं धनतेरस के लिए pujan samagri लिस्ट शेयर कर रही हूँ और आज इवनिंग में या फिर कल मैं दिवाली के लिए pujan samagri लिस्ट शेयर कर दूँगी। तो आप लोग मेरे चैनल पर इंगेज रहिएगा। और मेरे पास सबसे ज़्यादा कमेंट्स ये भी रहते हैं कि आप कम से कम pujan samagri शेयर कीजिए ताकि कम से कम सामान में पूजा हो जाए। तो आज के लिस्ट को देख के आप लोगों को पता लग जाएगा कि आज मैंने कम से कम सामान में ही आप लोगों को बताया है कि पूजा कैसे करना है। और इसमें से ज़्यादातर सामान तो आपके घर में पहले से भी होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। पूजा के लिए आपको चाहिए अक्षत यानी कि चावल। चावल खंडित नहीं होने चाहिए यानी कि टूटे हुए नहीं होने चाहिए। चंदन, आप रोली चंदन या कुमकुम ले सकते हैं। फूल लेना है, फूल में आपको लाल और पीला फूल दोनों लेना है। लाल फूल माता लक्ष्मी के लिए और पीला फूल गणेश जी के लिए। दुर्वा गणेश जी को चढ़ाने के लिए। मिठाई, आप चाहे तो घर में मीठा हलवा भी बना सकते हैं। फल, घी दिया जलाने के लिए। और धनतेरस के दिन बहुत सारे लोग तेरह दिया भी जलाते हैं या फिर बहुत सारे लोग एक दिया भी जलाते हैं, तो आपके यहाँ जैसे भी होता है वैसे आप जलाएंगे। कलावा, कलावा यानी कि मौली जो कि वस्त्र के रूप में चढ़ाया जाता है, क्योंकि आज के दिन जो हमारे पास पुरानी मतलब मूर्ति होती है उसी की हम पूजा करते हैं। भले ही हम नई मूर्ति आज के दिन ही लेके आते हैं, लेकिन हम पुरानी मूर्ति की ही पूजा करते हैं, तो मौली चढ़ाते हैं। आज के दिन हम नया चुनरी वगैरह नहीं चढ़ाएंगे। धूप, अगरबत्ती, माचिस, जनेऊ गणेश जी को चढ़ाने के लिए। धनिया, धनिया भले ही आपके घर में पहले से है लेकिन आज के दिन थोड़ा सा भी आप लेके आएंगे। हल्दी का गांठ, खरीदी हुई नई वस्तु। आज के दिन हम सोना, चांदी, पीतल जो भी खरीदते हैं, बर्तन जो भी खरीदते हैं वो भी वहाँ पे रखेंगे पूजा के टाइम में। कपूर चाहिए पूजा के लिए, चौकी, लाल कपड़ा उस पर बिछाने के लिए। लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति जो कि पहले से घर में है, ये बात मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है। मतलब आज के दिन हम नई मूर्ति तो ज़रूर लेके आते हैं, लेकिन पूजा हम पुरानी मूर्ति का ही करते हैं। फिर आपको चाहिए सुपारी, सिक्का, नए बर्तन जो कि आप आज के दिन लेके आए हैं वो रखेंगे हम पूजा के टाइम में।
धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदने की परंपरा है, जो कि आप लोगों को पता ही होगा। तो हमारे यहाँ हम लोग दो झाड़ू खरीदते हैं, यानी कि जोड़े में ही खरीदते हैं। आपके यहाँ आप लोग देख लीजिए कि आपके यहाँ कैसे ख़रीदा जाता है। अगर आप लोग एक ही खरीदते हैं तो एक खरीदिए, अगर जोड़ा खरीदते हैं तो फिर जोड़ा खरीदिए। इसके अलावा आपको चाहिए खील, बतासा, एक लोटे में जल पूजा के लिए, सरसों का तेल, तिल का तेल। जैसे बहुत सारे जगहों पर लोग तेरह दीपक जलाते हैं, तो देख लीजिए कि आपके यहाँ सरसों के तेल में जलाया जाता है या फिर तिल के तेल में जलाया जाता है। और आज के दिन बहुत सारे लोग कुबेर यंत्र खरीदते हैं, कौड़ी खरीदते हैं, तो आप लोग देख लीजिए कि आपको क्या-क्या लेना है। यम के दिए की तैयारी, तो वो सब तो अलग हो गया। तो यम का दिया कैसे जलाते हैं उसका वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी है, तो आप लोग देख लीजिएगा। और आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.